लास्ट क्लास के अंदर आपनों लोग एक जनर्रल इंट्रोडक्शन तो पड़ चुके इसका फिक है लास्ट क्लास के अंदर मैंने आपको यह बोला था कि cellular respiration जो है इसको detailed study हम लोग करेंगे ठीक है तो mechanism of cellular respiration में आपके साथ discuss करूंगे अब यह cellular respiration लिखा ही आप लोग जो नए आज जॉइन किया उनको थोड़ा दिक्कत होगी कोई नहीं में बैकप क्लास में explain कर दूगी बट cellular respiration तो क्योंकि मैं इन लों को पढ़ा जो कि आप glycolysis से start करना cellular respiration से दिमांग में चीज है तो clear हो रही है न क्या है चीक है तो इसके हैं सबसे पहले आपना glycolysis पहले अभी कोई भी लिखेगा नहीं पहले जब सुनेंगे after that we will start with the writing section सबसे पहले तो जो मैंने नाम लिखा है ना glycolysis इसे किसी एक और नाम से भी जाना जाता है 13th student है आपको idea होगा glycolysis को एक और नाम से भी जाना जाता है क्या बोलते हैं इंसे EMP pathway EMP pathway का full form पता है क्या हाँ EMP pathway यानि कि Ambidon Mayor of ये इसका नाम है glycolysis या फिर EMP pathway इसका synonym आपको पता होना चाहिए सबसे पहले हम लोग यहां पर वर्ल्ड देख रहे है glycolysis यह जो टर्म है यह Greek word से लिया गया है आपने बहुत जगह पर यह सुना होगा इस ए Greek word से derived है Greek या फिर Latin language से derived है इसका importance को ही मुझे बता सकता है कि वहीं से उसी language से हम क्यों लेते हैं इस सारे terminologies that language अभी उस पर कोई आगे work नहीं हो रहा है इसलिए ठीक है तो glycolysis जो यह जो term है यह भी Greek word है यह दो चीजों से मिलके बनाए एक तो है glycos plus lysis glycos से मतलब क्या समझते हैं आप इसका सिंपल में हाँ शुगर और lysis का मतलब breakdown यानि कि कुल में लागे glycolysis में क्या होता होगा आपका sugar का breakdown होता है अब जैसे ही आप एक term सुनते हो sugar का breakdown तो दूसरी चीज माइंड में क्या क्लिक करनी चाहिए ना last class के अंदर मैंने आपको aerobic और anaerobic respiration के बारे में पढ़ाया था aerobic respiration में तो क्या होता है सबको पतावा कि इसके अंदर complete मतलब complete जो है glucose का complete breakdown होता है जितने भी carbon है CO2 के form में release हो जाते हैं लेकिन यही बात अगर anaerobic respiration की की जाए तो इसके अंदर complete breakdown होता है क्या? नहीं incomplete oxidation होता है यहाँ पर आप एक चीज़ यह ध्यान रखेंगे जितने भी living organisms हैं चाहे वो aerobic respiration करते हो aerobic की बात करें चाहे हम anaerobic की बात करें यहाँ पर glucose का incomplete oxidation incomplete breakdown से pyrovic acid का formation होता है क्योंकि एक generally अगर हम देखें तो जैसे यह term सुरेंगे कि glucose का incomplete glucose के अंदर वो सारे as a co2 के form में तो release नहीं होते आपको पता हुआ glycolysis के अंदर ultimate product जो है यह two molecules of pyrovic acid अपन को मिलता है यानि कि complete oxidation तो नहीं हो रहा incomplete oxidation हो रहा है तो अपने दिमाख में एक general चीज़ जो हमें general format जो हमें पता लगता है हमें ऐसा लगता है कि incomplete oxidation याने की anaerobic organisms की बात हो रही है लेकिन नहीं glycolysis जितने भी living organisms है चाहे aerobic चाहे anaerobic उसके अंदर हाँ common है glycolysis इन दोनों के अंदर ही आपके glucose के incomplete oxidation से two molecules of pyrovic acid का formation होता है पहला point अब यह याद रहेगा हाँ दूसरी चीज में सब लिखवाऊंगी इसलिए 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 नाम पढ़ गया EMP pathway ठीक है यहां तक सही है अभी glycolysis मैंने बोला कि aerobic और anaerobic respiration के अंदर दोनों के ही अंदर anaerobic और anaerobic और यह common pathway है anaerobic respiration की anaerobic organisms की अगर बात की जाए तो it is the only process of respiration anaerobic organisms के अंदर it is the only process of respiration that is the glycolysis ठीक है glycolysis के अंदर होता क्या है ultimately जो आपका 6 carbon compound जो glucose है इसका incomplete oxidation से 2 molecule of pyrovic acid का formation होता है इसमें कितनी series कितनी enzymatic reactions होती है कितने steps है किसी को पता है 10 दूसरा point अगर यहां से question आता है तो यह सका site glycolysis जैसे आपको पता होगा aerobic respiration के steps मैं aerobic की बात कर रहे हूं anaerobic मैं तो already मैंने एक term बोल दिया anaerobic organisms के अंदर the only process of respiration it is the glycolysis यानि कि सिर्फ glycolysis ही होता है लेकिन aerobic organisms की बात करें aerobic respiration की बात करें तो यहां पर तो सिर्फ incomplete oxidation हुआ है aerobic respiration में तो complete oxidation होना चाहिए तो मुझे बता सकता है कौन-कौन सी steps आती है aerobic में पहला step तो glycolysis दूसरा क्रेप साइकल है link reaction दोनों को कुछ जोड़ता है glycolysis और क्रेप साइकल को किसका formation होता है उसके अंदर acetyl coenzyme A उसे link reaction या gateway reaction भी कहते हैं कारण यह क्योंकि glycolysis और क्रेप साइकल को दोनों का बीच का link है दोनों को जोड़ता है तीसरा आपका वही क्रेप साइकल और synonyms बता हूँ इसके हाँ tricarbozoilic acid cycle और citric acid cycle भी बोलते हैं ऐसे चीक है fourth step Arabic respiration की steps की बात कर रही हूँ मैं एक step तो मैंने बता है glycolysis दूसरा link reaction तीसरा क्रेप साइकल चौथा step हाँ ETS और oxidative phosphorylation होता है क्या होता है ठीक है अब जो next next जो चीज आती है इन सब की site ये कहां कहां glycolysis कहां होता है cytoplasm के अंदर link reaction नहीं mitochondrial matrix के अंदर होता है k्रेप साइकल ये भी mitochondrial matrix के अंदर होता है और ETS हाँ inner mitochondrial membrane के अंदर होता है oxidative phosphorylation जितनी भी चीज़े मैं पूछ रहे हैं important है site से question आता है glycolysis cytosol या फिर cytoplasm के अंदर link reaction या फिर gateway reaction की बात करें और crap cycle दोनों ही आपके mitochondrial matrix के अंदर होती है आपके next ETS की बात करें तो crystal या फिर inner mitochondrial membrane के अंदर होती है oxidative phosphorylation कहां oxy som head F0 F1 particle हम लोग सुनते है वहाँ पर होता है ठीक है तो अभी glycolysis में यह चीज़ भी यहां से पता होगे कि इसका site कहा है तो यह आपके cytoplasm के अंदर होती है next important point यह है जैसे आपको glycolysis का पूरा 10 enzymatic chemical reactions क्या-क्या इसके अंदर होता है पूरा हम लोग discuss करेंगे तब आएगा लेकिन पूरे glycolysis में कहीं पर भी ना तो oxygen का consumption होता है ना ही CO2 release होती है सबसे पहले CO2 कहां release होती है respiration के अंदर किस process के अंदर होती है anybody from the class link reaction में सबसे पहले CO2 link reaction में release होती है नहीं कि glycolysis में ना तो O2 consume होगी ना किसी CO2 evolved होगा ठीक है substrate level phosphorylation एक ये term है सुना है क्या होता है substrate level phosphorylation anybody from the class स्नेहा दिख विजय हाँ ऐसा ही कुछ है वहीं पर कहां पर फॉस्फोराइलेशन वर्ड से मतलब क्या समझते हो phosphorylation वर्ड का मतलब क्या होता है ऐसे कभी नहीं बूलोगे इसका जो नाम है ना इसी के अंदर इसका explanation है phosphorylation मतलब क्या होता है phosphat में बदलना ATP का formation होता है क्या oxidative phosphorylation ये पूरा आपन लोगे ने discuss किया है यानि कि formation of ATP substrate level यानि कि ATP के formation के लिए जो energy चाहिए वो अगर substrate release करे without ETS ETS से नहीं कोई link है अगर ATP के formation के लिए substrate आपकी energy को release करे without ETS इसे हम कहते है substrate level phosphorylation और इसमें जो ATP का formation हो रहा है it is the oxidative phosphorylation important है oxidative phosphorylation होता है या फिर क्या होता है आपका इसमें oxidative phosphorylation होता है नाम से याद phosphorylation ATP का formation होगा substrate level पर यानि कि substrate अगर ATP के formation के लिए आपकी energy को substrate release करे without ETS electron transport system अभी मैं जब glycolysis पढ़ाऊंगी तो वहाँ पर आएगा electron transport system में आपके ATP मतलब वहाँ पर क्या बनता है फिर वो ETS में जाता है फिर कैसे ATP का formation होता है उसका detailed discussion में schematic diagram के साथ करूँगी पर मतलब इसमें आप सिर्फ इतना समझों कि ETS के बिना अगर substrate energy release कर रहा है उसी से ATP का formation हो रहा है तो इस the substrate level phosphorylation is it clear अभी आएगा वही ठीक है substrate level phosphorylation clear हो गया अभी आपके next point में बुल रहे हैं आपका जो पूरा जो scheme है glycolysis का उसके अंदर एक जगा पर आपके तो 2NADH2 जो है न यह आपको बनता आईए आपको देखने को मिलेगा total 4 ATP बनते हैं glycolysis के अंदर इन 4 में से 2 ATP तो यूटिलाइज हो जाते हैं तो आपका net gain जो है इससे 2 ATP का होता है अब मैंने बोला कि net gain 2 ATP का हो रहा है मैंने बता है क्या बनता तो क्या है एक तो 2NADH2 का भी formation हो रहा है 4 ATP भी बन रहा है तो यह 2NADH2 के ATP मैंने क्यों नहीं इसके अंदर count किये net gain के अंदर दो चार बात question तो समझ रहे हो मेरा चार ATP बने चलो उसमें से तो 2 use हो गए तो 4 में से 2 हो गए तो 2 यह तो समझ में आ गया लेकिन मैं बोल रहे हूं कि glycolysis जो process है उसके दरण आपके NADH2 का भी तो formation होता है आप हमेशा यह याद करते आयो ने कि 2 ATP का direct gain होता है इसके अंदर तो यह NADH2 हम क्यों नहीं count करते हैं इसके अंदर इसका ATP यह जो 2 NADH2 जो है यह ETS के अंदर चला जाता है इस process में glycolysis में जो NADH2 बनेगा यह ETS में चला जाएगा ETS से फिर आपके ATP का formation होता है अब वैसे दो 4 बनने चाहिए 2 NADH2 से ATP अच्छ है 1 NADH2 से 3 ATP हम करते है ना तो 2 NADH2 से 6 ATP लेकिन 4 भी बन सकते हैं और 6 भी बन सकते हैं इसके अंदर किस चीज पर डिपेंड करता है यह मैं बाद में पूरा डिटेल जाओंगी आप लोग को शायद एक आइडिया हो glycerol phosphate shuttle क्या होता है और malate aspartate shuttle क्या है पता है हां मतलब क्या होता है कि जिसमें glycerol phosphate shuttle अगर चल रहा है तो तो 4 ATP बनेगा अगर malate aspartate shuttle चल रहा है तो आपका 6 ATP बनेगा कोई नहीं मैं दोनों को डिटेल आपके साथ डिसकर्स करूंगी अभी सिर्फ इतना याद रख लो कि क्योंकि यह रटना नहीं है चार ATP बनते हैं एक तो glycolysis में और 2NADH2 का भी formation होता है यह 2NADH2 तो लेकिन ETS के अंदर चले जाते हैं ETS में जाने के बाद यह आपके ATP के formation करेगा कितने ATP बनेंगे 4 भी बन सकते हैं और 6 भी बन सकते हैं किस चीज पर करता है कौन सी shuttle mechanism चल रही है अगर glycerol phosphate shuttle चलेगा तो 4 ATP बनेंगे अगर malate aspartate shuttle चलेगा तो 6 बनेंगे अभी तो सिर्फ एक मैंने स्टेट्मेंट डे रही है कि glycerol phosphate shuttle चल रहा है तो 4 बन रहे है malate aspartate चल रहा है तो 6 बन रहे है पर exactly ऐसा होता क्या है यह मैं अलग से आपको यह दोनों mechanism पढ़ाऊंगी तब आपको clear होगा अभी सिर्फ यह point ध्यान रख लेना ठीक है तो इसलिए 2NADH2 count नहीं करते जो 4 ATP बनते हैं glycolysis में उसमें 2 का utilization हो जाता है इसलिए जो net gain है glycolysis से यह आपके 2 ATP का होता है direct gain और it is from the substrate level phosphorylation यह मैं भी आपको उसके अंदर दिखाते हूं यहां तक clear है के सभी को यह रेखो आप ग्लूकोज यह होता है ग्लूकोज सबसे पहले क्या होता है ग्लूकोज जो है मैंने reversible बना रखा है it is the irreversible step ग्लूकोज से ग्लूकोज 6 phosphate बनता है hexokinase की presence में और एक ATP के अंदर utilize हो रहा है यह जो magnesium plus iron है यह भी important है आपको ध्यान रखना है कहां पर क्या use होता है ठीक है तो सबको याद होगी मेरे साब से ग्लूकोज से ग्लूकोज 6 Phosphate से फ्रक्टोज 6 Phosphate फ्रक्तोज से फ्रक्तोज 1,6 Bisphosphate फिर इस से glyceraldehyde 3 Phosphate 1,3 Bisphosphoglyceric Acid 3 Phosphoglyceric Acid 2 Phosphoglyceric Acid 2 Phosphoglyceric फिर फाइनली पाइरवेक एसेड जो फॉर्मेशन होता है तो टोटल दस मतलब जो सिरीज है यह जो बायोकेमिकल रियक्शन एसकी बायोकेमिकल एंजयमेटिक इसके 10 स्टेप्स हैं सबसे पहला स्टेप आप देखो ग्लूकोस ते जो ग्लूकोस 6 फॉस्फेट बन रहा है यह आपका irreversible process है एरो देखो आप ग्लूकोस से जो ग्लूकोस 6 फॉस्फेट बनता है यही एरो यूज हो रहा है यहाँ पर यानि कि यह एक irreversible process है जी कि ग्लूकोस 6 फॉस्फेट अगर एक बार बन गया तो इससे वापस से ग्लूकोस नहीं बन सकता किस एंजयम की प्रिजंस में ग्लूकोस को ग्लूकोस 6 फॉस्फेट में जब यह convert होता है तब आपका एक ATP यहाँ पर utilize होता है ठीक है दो ATP utilize हो रहे ना एक ATP तो यहाँ हो गया next step ग्लूकोस 6 फॉस्फेट से फ्रक्टोस 6 फॉस्फेट का formation होता है in the presence of enzyme isomerase फिर फ्रक्टोस 6 से फ्रक्टोस 1-6-bisphosphate का formation होता है in the presence of an allosteric enzyme इस allosteric enzyme का नाम है फॉस्फो फ्रक्टो काइनेज और यहाँ पर भी आपका एक ATP utilize हो गया है यहाँ तक तो सारे 1 molecule क्योंकि ग्लूकोस आपका 6 carbon compound है यह भी 6 carbon है यह भी 6 carbon है यह भी 6 carbon है जब फ्रक्टोस 1-6-bisphosphate से glycer aldehyde 3 phosphate बनता है glycer aldehyde 3 phosphate एक 3 carbon compound है इसलिए यहाँ से 2 molecules बनने शुरू ह हो रहे हैं ठीक है सब जगा 2 लिखा हुआ है अब मैंने आपको बताया था कि 2 NADH2 का formation होता है इस process के अंदर आप देखो यहाँ पर 2 NADH2 बन रहे है 2 NADH2 जो बना यह आपका यह आपको 2 ETS यानि कि mitochondrial matrix के अंदर या फिर inner mitochondrial membrane के अंदर membrane के अंदर mitochondria यह सारा जो glycolysis cytoplasm के अंदर चल रहा होता है यहाँ पर जो 2 NADH2 बना यह आपके ETS यानि कि mitochondria के अंदर चला जाता है फिर यह वहाँ पर ATP का formation करता है ठीक है फिर यह जो 13-bisphosphoglyceric acid था इससे 3-phosphoglyceric acid का formation होता है और इस दौरान 2 ATP का formation होता है यहाँ पर दिखा है substrate level phosphorylation यानि कि substrate energy को release कर रहा है for the formation of ATP without ETS, ETS में तो move नहीं कर रहा है, ATP का formation यहीं पर phytoplasm के अंदर ही हो रहा है, ETS में नहीं जा रहा है, फिर substrate level phosphorylation पर यह 2 ATP का formation होता है, ठीक है, फिर आपके 3-phosphoglyceric acid से 2-phosphoglyceric acid का formation होता है, in the presence of enzyme mutase, फिर 2-phosphoglyceric acid से in the presence of enzyme inolase, आपके phosphofenol pyrovic acid का formation होगा, phosphofenol pyrovic acid से pyrovic acid का formation होता है, in the presence of enzyme pyrovic acid kinase, और इस दोरान भी 2 ATP का formation होता है, substrate level phosphorylation, इसमें भी ETS के अंदर तो नहीं जा रहा है, डिरेक्ली यहीं पर formation हो रहा है, तो substrate level phosphorylation 2 ATP का formation हो रहा है, यानिक ही, total glycolysis के अंदर अगर हम देखें, तो glucose का incomplete oxidation से, एक तो pyrovic acid बन रहा है, तीकि टोटल 10 enzymatic reactions चलती हैं, उसमें पूरा, एक तो 2 ADH2 बनते हैं, इसमें formation की बात करें, लेकिन यह 2 NADH2 हम इसमें, इसके net gain में count क्यों नहीं करेंगे, यह 2 NADH2 बने, यह ETS के अंदर चलेगा, य ताकि 4 ATP बने, 2 ATP यहां पर और 2 ATP यहां पर, यह 4 ATP बने, यह substrate level phosphorylation पर, लेकिन इन में से 2 ATP consume हो गए, 1 ATP यहां consume हो गया, 1 ATP यहां consume हो गया, तो net gain की बात करें, तो यह direct gain होता है, from the substrate level phosphorylation, that is the 2 ATP, is it clear to everybody?